यीशु साहब प्रेज द लॉर्ड। सिक्के या कॉइन के दो पहलू होते हैं। जब खेल के पहले उछाला जाता है ऊपर, और उनमें से खिलाड़ियों को एक तरफ हेड या टेल तरफ उनको चॉइस करने के दिया जाता है। वैसे ही जीवन में कई सारे चीज़ जो दो पहलू को दर्शाता है, उनमें से एक पहलू को हमें सेलेक्ट करना पड़ता है। जैसे कि हुआ सच और झूठ, शुद्ध अशुद्ध, पवित्र अपवित्र, राइट रॉन्ग, ये दो पहलू है। उनमें से एक पहलू पर हमें सेलेक्ट करना होता है और हमारा राइट डिसीजन हमारे जीवन को सुंदर बना सकता है, बेहतर बना सकता है, और रॉन्ग डिसीजन, रॉन्ग चॉइस हमें गलत दिशा में ले सकता है, हमारे जीवन तबाह बर्बाद हो सकता है। हम कोरिन्थ मंडली के बारे में इसी विषय पर चर्चा करेंगे, जो कि दूसरा कोरिन्थ छः अध्याय चौदह से लेकर सात अध्याय का पहला पाद के अनुसार में। कोरिन्थ के पत्री को हम बीते दिनों से देखते आए हैं। दूसरा कोरिन्थ के पत्री स्वयं पौलुस प्रेरित ने लिखा, मकिदुनिया से लिखा, और लिखने का समय था पचपन से छप्पन ईस्वी लगभग में उन्होंने लिखा, और यह तीतुस के हाथ के द्वारा वह कोरिन्थ को पहुंचाने का काम करता है। कोरिन्थ उस समय का बहुत बड़ा शहर था, नामी शहर था। यहाँ ज्ञान का भंडार था और दर्शन शास्त्र का लोग खोजी थे जो दूर दूर से वहाँ आते थे। इस कारण से कि कोरिन्थ में आने के लिए लोगों का ना केवल स्थल मार्ग था, समुद्र मार्ग से भी आ सकते थे। उनके सामने दो बंदरगाह था, एक था किंक्रिया और दूसरा था आ, और एक बंदरगाह, जो दोनों बंदरगाह के माध्यम से लोग बिजनेस के सिलसिले में कोरिन्थ आते थे। इसलिए कोरिन्थ बहुत भरा पूरा जगह था। परंतु यहाँ पर हम देखने पाते हैं दूसरा मिशनरी यात्रा के समय पौलुस प्रेरित वहाँ जाता है, अठारह महीना तक रहता है और इन अठारह महीनों में उन्होंने मंडली की स्थापना करता है। और जब तीसरी मिशनरी के जर्नी के क्रम में था, उसी समय ये चिट्ठी को लिखता है। लेकिन यह दो प्रकार के लोगों का हम देखने पाते हैं। एक जो विश्वास में आ चुके थे, उनको आत्मा के अनुसार जीवन व्यतीत करना है, क्योंकि वे आत्मिक मनुष्य बन चुके थे और वचन के अनुसार ईश्वर की इच्छा अनुसार उनका जीवन व्यतीत करना था। दूसरे प्रकार के लोग जो अविश्वासी थे, ईश्वर को जानते नहीं थे, ये लोग शारीरिक अभिलाषाओं के अनुसार जीवन व्यतीत करते थे। उनको ईश्वर से कोई लेना देना नहीं था, ना ही ईश्वर का वचन के अनुसार। परंतु यहाँ पर हम इन दो प्रकार के व्यक्तियों में से जो आत्मिक व्यक्ति थे, उनका चाल चलन शारीरिक जीवन में व्यतीत कर रहे व्यक्तियों के साथ जो बुराई, अभिलाषाओं और कई प्रकार के गलत गलत चीज़ों में काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों के साथ संगति बन जाता है। इसी के क्रम में पौलुस प्रेरित इनको कहने का कोशिश करता है कि अपने आप को पवित्र बनाए रखो, उन बुराई से अपने आप को अलग बनाए रखो, पाप से दूर बने रहो। इन चीज़ों को यहाँ पर शिक्षा देता है। इसलिए दूसरा कोरिन्थियों छः चौदह से सात का एक पद के अनुसार हमने इस जगह का शीर्षक दिया है पवित्र जीवन, या तो Holy Life के बारे में हम चर्चा करेंगे। पवित्र जीवन के अंतर्गत में हम दो पॉइंट पर हम चर्चा करेंगे। पहला पॉइंट जो है वो कहता है अशुद्धता या पाप से अलग रहें। अशुद्धता या उसी को हम पाप कह सकते हैं, उससे अलग रहने के विषय में कहता है। और ये कोरिन्थवासियों को उनको कहता है जो विश्वास में आ चुके हैं, मसीह को ग्रहण कर चुके हैं, तो मसीह की इच्छा अनुसार जीवन व्यतीत करना है। ऐसी बात नहीं है कि दूसरों के साथ बात कर नहीं सकते, उनके साथ मेलजोल नहीं रख सकते, ऐसी बात नहीं है। लोगों से मिल सकते हैं, परंतु यहाँ उनके साथ संगति राह रखने का कारण कहता है ऐसा घनिष्ठ संबंध नहीं बनाना है जो कि उनके जीवन को प्रभावित कर सकता है। वह स्वयं पाप में गिर सकते हैं, उनका जीवन विनाश की ओर हो सकता है। इस तरह का नहीं, क्योंकि कोरिन्थ बुराइयों का शहर था। ऐसा कहा जाता है कि कोरिन्थ में जो इतिहास बताता है, एक मंदिर था अफ्रोदिते, एक देवी थी, उसका मंदिर था, और उस देवी का मंदिर में एक हजार देवदासी काम करती थी, यानी कि सेवा का काम करती थी। जो लोग मंदिर दर्शन के लिए आते थे उनके साथ में ये लोग व्यभिचार का काम करते थे। इस कारण से लोगों का जमावड़ा मंदिर में बहुत ज्यादा होता, इसलिए लोग चाहे ना चाहे वे लोग दर्शन के लिए चले जाते थे। तो अपने ईश्वर को भुलाकर जो लोग विश्वास में आ चुके वे लोग भी जाने लगे, वे लोग भी व्यभिचार में पाप में पड़ने लगे। हालांकि यह मंदिर नष्ट हो जाता है वो एक सौ छियालीस ईसा पूर्व में रोमन गवर्नमेंट के द्वारा से, लेकिन छियालीस ईसा पूर्व में जूलियस सीजर ने इस शहर को फिर से बसाया था और ये शहर भरा पूरा हो चुका था पौलुस के समय में, यीशु के समय में भी। और ये शहर भरा पूरा होने के नाते इस देवी का जो प्रभाव था उन लोगों में था ही, और इस प्रकार के जो बुराई था उन लोगों में प्रचलित ही था। देवदासियों की, वेश्याओं की कथा हम कह सकते हैं। यहाँ तक कि पहला कुरिन्थ पांच अध्याय में हम देखने पाते हैं, एक पद में एक व्यक्ति ने अपने पिता के पत्नी को ही अपने पत्नी के रूप में रख लिया था। देखिए, इतना घोर पाप उनके बीच में रहा, और कई सारे पाप तो उनके बीच में था, ये तो बाइबल में यहाँ वर्णन हम पाते हैं। इस कारण से यहाँ कहता है, जो विश्वास में उनको कहता है, आसमानी जुए में अपने आप को मात जूतो कहता है।
आसमानी अविश्वासियों के साथ आसमानी जुए। यहाँ अविश्वासी कहने का मतलब जो प्रभु को ग्रहण नहीं किए थे उनके लिए कहता है, जो पाप में पड़े हुए हैं, शारीरिक अभिलाषाओं का से जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आसमानी कहने का मतलब आसमान, जो समान होता है वैसे नहीं, आसमान। हम कह सकते हैं पुराना नियम से लिया गया है। जुआ होता है जो हल जोतने के समय में दो बैलों के कंधे पर रखा जाता है, उनको बांधा जाता है, ये जुआ होता है। और उस जुआ के माध्यम से ही दो बैल बंधे हुए रहते हैं, इधर उधर भाग नहीं सकते हैं। तो कहने का मतलब है ये पुराना नियम व्यवस्था विवरण का उसका 22 अध्याय से लिया हुआ है। और उसमें कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति हल जोतने के समय में गधे के साथ में बैल को इस जुए में ना बंधे और हल जोतने का काम ना करे। ये व्यवस्था के विरोध है, परमेश्वर के निर्देश था। इसलिए कहता है आसमान वाला चीजों को हम इस जुए में ना बांधे। हम यदि एक तरफ हाथी को बांधेंगे, एक तरफ सुअर को बांधेंगे इसमें जुआ में और हल जोतने का कोशिश करें, ये तो संभव नहीं है, लोग हंसने लगेंगे। एक तरफ बकरी को बांधेंगे, एक तरफ ऊंट को बांधेंगे, ये भी समानता नहीं है। बैल तो बैल के साथ, भैंस तो आ, आ, ये के साथ में अपना अपना एक समानता होता है। तो ऐसे ही कहता है विश्वासी लोगों को अविश्वासी लोगों के साथ में संगति, सहभागिता, घनिष्ठ संबंध बनाए रखना चाहिए। हालांकि काम के सिलसिला में बातचीत कर सकते हैं, उठ बैठ सकते हैं, परंतु वह संबंध नहीं होना चाहिए। दूसरा क्या कहता है, जैसे ज्योति के साथ अंधकार का मेल नहीं है, वैसा ही कहता है ज्योति और अंधकार एक साथ रह नहीं सकते हैं। एक रहेगा, ज्योति रहेगा तो अंधकार नहीं रह सकता है, जहाँ ज्योति नहीं है वहाँ अंधकार रह सकता है, और एक साथ ही दोनों नहीं। दूसरी, हम मसीह के साथ बलियाल, बलियाल का शैतान का दूसरा नाम है, और बलियाल ये ग्रीक और हिब्रू दोनों शब्द में ही है, और इसका अर्थ होता है बेकार, दुष्ट और महत्वहीन। यानी कि ऐसा व्यक्ति, ऐसा शैतान जो कि बेकार है, दुष्ट है, महत्वहीन है, यीशु मसीह के साथ उसका संगति कभी भी नहीं बन पाता है, क्योंकि वह उसका विरोधी है, हमेशा से उसको विरोध करते आए हैं, सृष्टि के समय से हम देखने पाते हैं। तीसरी बात जो कहता है वो कहता है विश्वासी के साथ में अविश्वासी का। चौथा और पांचवा बात जो कहता है मूर्ति के साथ परमेश्वर के मंदिर का। परमेश्वर के मंदिर में ईश्वर का सेवा आराधना किया जाता है, प्रार्थना किया जाता है, मूर्ति को नहीं रखा जाता है। तो इस कारण से कहते हैं इनका कोई मेल जोल नहीं है। इसलिए हर एक विश्वासी को भी बुरी चीज़ों से, अशुद्ध चीज़ों से अपने आप को दूर ही रखना चाहिए, अलग रखना चाहिए। वहाँ लिस्ट बना दिया गया कौन कौन सा चीज़, तब कुछ चीज़ों का लिस्ट यहाँ दिया है, जैसे कि बिजनेस या व्यवसाय करते हैं, ऐसे चीज़ों में, ऐसे लोगों के साथ में हम ना ही बिजनेस करें जिनके जरिए से हम पाप में गिर सकते हैं। दुष्ट या तो भ्रष्टाचार में पड़े हुए, या तो झूठी शिक्षा में है, या तो फिर कहता है ऐसे जो अविश्वासी व्यक्ति के साथ विवाह में है, ऐसे चीज़ों से हम दूर रहें कहता है। इन चीज़ों के द्वारा, क्योंकि हम जब जिन माहौल में रहते हैं, जिन चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, बातें करते हैं और हमारे व्यवहार में दिखाई देने लगा, हमारा व्यक्तित्व ऐसा हो जाता है। हम सही माहौल में रहेंगे, सही चीज़ देखेंगे, सही बातों को सुनेंगे, सही चीज़ बात करेंगे, हमारा चरित्र व्यवहार हमारा उसी रूप होने लगता है। इसलिए कहता है कि बाइबल में भी कहता है, पहला कुरिन्थ पंद्रह अध्याय तैंतीस चौंतीस में कहता है, बुरी संगति अच्छे चरित्र को बिगाड़ देता है। इसलिए हमें इससे दूर रहने के लिए पौलुस प्रेरित यहाँ पर कहता है। इसका मतलब दुनिया के लोगों से मिलना जुलना नहीं है, ऐसी बात नहीं है, वो नहीं कहता है, परंतु ऐसा घनिष्ठ संबंध नहीं बनाना है जिसके जरिए से कि हम खुद उस प्रकार के पाप में गिर सकते हैं, उनसे बचे रहना। सुलेमान राजा को आप देखिएगा, शुरुआत में एक ज्ञानी के रूप में, धनी के रूप में पूरा ख्याति है, बाइबल में हम देखेंगे, लेकिन सात सौ पत्नियों को रखा, तीन सौ रखैलों को रखा, और ऐसे ऐसे पत्नियां थी जो कि ईश्वर को जानते ही नहीं थे। अपने देश के अपने देवी देवता भगवान को वे लोग लेकर आए और सुलेमान का मान को भी वे लोग उधर ये कर दिया, झुका दिया। उनके संगति में रहते रहते सुलेमान का मान भी झुक गया, उनका अंत बहुत ही अच्छा नहीं रहा। इस कारण से हम कह सकते हैं जब तक उनके संगति में नहीं था ठीक था, उनके संगति होने के बाद में छोटे बच्चों का आप देखिएगा, यदि आप अंग्रेज अंग्रेजी बोलने वाले माहौल में उनको रख दीजिए छोटा समय से, वो तुरंत ही अंग्रेजी बोलना शुरू कर देंगे। हम बड़े होने तक सीखने में ही लग जाते हैं, लेकिन छोटा बालक को हम यदि रख देते हैं उस माहौल में तुरंत ही सीख जाता है, क्योंकि माहौल का असर होता है। इसलिए बुरी संगति का माहौल हमें बुरा बना सकता है और बुराई का अंत तो है मृत्यु है, पाप का मजदूरी मृत्यु है, रोमी छः उसका तेईस पद में कहता है। इसलिए हमें इससे बचना चाहिए। मैं कभी एक घटना के बारे में बता रहा था, आपने कभी पढ़ा भी होगा। यीशु मरने के बाद में एक चित्र करने सोचा, यीशु कैसा दिखता था आने वाला पीढ़ी के लोग कैसे जानेंगे, इसलिए उन्होंने सोचा कि यीशु का चित्र बनाएं, क्योंकि यीशु तो उस समय जीवित नहीं था और उस समय कैमरा भी नहीं था कि कोई फोटो खींचे यीशु का, इसलिए उन्होंने चित्र बनाना शुरू किया। चित्र एक व्यक्ति को देखकर बनाया जो कि समाज में अच्छा नाम था उसका, और यीशु के समान थोड़ा बहुत दिखने दिख रहा था, उसको देख देख कर बनाया। उसको बनाने में कुछ दिन समय व्यतीत कर दिया। उसके बाद सोचने लगा क्यों ना मैं बाकी चेलों का चित्र भी बनाऊं। बाकी एक एक चेलों का चित्र बनाने लगा। बनाते बनाते कुछ साल बीत गया। कुछ सालों के बाद में उसने सोचने लगा, यहूदा इस्करियोती यीशु को पकड़वा दिया था, फिर भी चलो हम उसका भी हम चित्र बनाएं।
और उन्होंने कहा ऐसे व्यक्ति कहाँ पर होंगे, जेल में हो सकते हैं, इसलिए वह जेल चला गया। जाने के बाद में एक व्यक्ति को देखा, इसे देखकर मैं बनाता हूँ। उस व्यक्ति को देखकर चित्र जब बनाने लगा, वो जेल में जो व्यक्ति था उन्होंने कहा मुझे देखकर बार बार आप चित्र क्यों बनाते हैं। तब ये चित्रकार हैरान हो गया, आपको देखकर मैं कब पहले चित्र बनाया। उन्होंने कहा कुछ साल पहले जब यीशु का चित्र बना रहा था मैं ही था, मुझे देखकर आप बनाए थे। उस समय मैं अच्छा इंसान था, समाज मेरा अच्छा नाम था, लेकिन मैं अपने संगति, गलत संगति में पड़ गया, अपने दोस्तों के साथ पड़ गया जो कि चोरी करने, डकैती करने और धनी होना, जल्दी से जल्दी हम धनी होना चाह रहे थे। हम उनके संगति पड़ने के कारण हम लोग पकड़े गए और जेल तक पहुंच चुके हैं। देखिए, उनके साथ संगति नहीं करता, हो सकता है उस प्रकार का परिस्थिति में नहीं पड़ता। इसलिए ऐसी संगति से हम दूर रहें। यहाँ पौलुस प्रेरित यही चाहता है और पवित्रता का जीवन को व्यतीत करें, क्योंकि बाइबल कहता है पहला पतरस एक अध्याय पंद्रह सोलह, परमेश्वर क्या कहता है, मैं पवित्र हूँ इसलिए तुम पवित्र बनो कहता है। परमेश्वर पवित्र है, आपको मुझे पवित्र बने रहना है। दूसरी विशेष बात क्या कहता है, परमेश्वर के मंदिर को शुद्ध रखें। यहाँ परमेश्वर के मंदिर को शुद्ध रखने का मतलब है वो गिरजाघर, वो ईटा सीमेंट से बना हुआ घर के बारे में नहीं कहना चाह रहा है। यहाँ पहला कुरिन्थियों तीसरा अध्याय सोलह सत्रह में कहता है तुम्हारा शरीर परमेश्वर का मंदिर है और परमेश्वर का आत्मा उसमें वास करता है। यानी कि हमारा शरीर में परमेश्वर का आत्मा का निवास स्थान है, ये मंदिर है, इसलिए इसे साफ करने के इसलिए यहाँ पर सात अध्याय का पहला पद में कहता है अपने शरीर को और आत्मा को शुद्ध रखो कहता है। दो चीजों को, शरीर को यानी बाहरी रूप से भी हमें शुद्ध रहना है, आत्मा को का आंतरिक रूप से भी शुद्ध रहना है। और ये शुद्ध कर होने के लिए हमें कहाँ जाना है, यीशु के पास ही। क्योंकि हम यदि संसार में जाएंगे, अब यदि यिर्मयाह दो अध्याय उसका बाईस पद में आप देखिएगा, यदि हम साबुन का इस्तेमाल करें और पाप को धोने का प्रयत्न करें, लेकिन हमारे अधर्म का पाप कभी भी मिटने वाला नहीं है कहता है। क्योंकि साबुन से तो सिर्फ मैला धोया जा सकता है, हमारा पाप अशुद्धता नहीं धोया जा सकता है। संसार में ऐसा कोई साबुन नहीं है, कोई उपाय नहीं है। बाइबल कहता है पहला यूहन्ना एक अध्याय सात पद, यीशु का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। इसलिए हम बाहरी और आंतरिक रूप से शुद्ध होना चाहते हैं, यीशु के पास आना है, यीशु का लहू ही हमें शुद्ध कर सकता है। हम यदि शुद्ध रहेंगे, यीशु का आत्मा हमारे अंदर में वास करेगा, हमारे साथ में रहेगा, क्योंकि यह पवित्र आत्मा के लिए मंदिर है और इसे साफ शुद्ध रखना, साफ रखना आपका मेरा कर्तव्य है। और बाइबल कहता है पहला कुरिन्थियों दस सोलह, जो परमेश्वर का मंदिर, जो तुम्हारा शरीर है, वह मंदिर को नष्ट करेगा उसे मैं नष्ट करूंगा कहता है। यानी कि इस मंदिर को हम नष्ट करेंगे, परमेश्वर हमें नष्ट करेगा। इसलिए इसकी देखभाल करना, इसको शुद्ध रखना आपका मेरा कर्तव्य है। तब ईश्वर हमारे साथ रहेंगे। इसराइलियों का जीवन को देखिए, जब 40 वर्षों तक मिस्र देश से किनान देश जा रहे थे, परमेश्वर उनके साथ साथ रहा। जब जब उनके साथ रहता, वे लोग सेफ रहते, सुरक्षित रहते, लड़ाई भी लड़ते, जीत जाते। जब जब ये लोग पाप करते, परमेश्वर उनसे दूर हट जाता, वे लोग लड़ाई में हार जाते, कई प्रकार के उनके सामने समस्या, मुसीबत, परेशानी आ जाता। इसलिए ईश्वर आपके मेरे साथ होगा तो हम सुरक्षित हैं, जैसे इसराइल लोग सुरक्षित थे। और यदि ईश्वर हमारे साथ में पवित्र आत्मा का दम से ना रहे, हम असुरक्षित हैं। इसलिए आप देखिएगा, मिनिस्टर लोग, बड़े बड़े मंत्री लोग कहीं भी जाते हैं, अकेले नहीं जाते हैं। उनके साथ में देखिए सिक्योरिटी गार्ड होते हैं, उनके सुरक्षा के लिए गार्ड तैनात रहते हैं आगे पीछे हर समय। जितने बड़े पोस्ट में रहते हैं उतने ज़्यादा सुरक्षा का व्यवस्था होता है। मैंने अमेरिका के प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ रहा था, वो को जो कार से जाते हैं उस कार का नाम है केडिबेल वन कहता है, और कैडिलक वन का। और ये कैडिलक वन जो है इसे the beast के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें इतना सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किया गया है, बाहर से बम अटैक किया जाए, न्यूक्लियर बम का अटैक भी हो तो भी बचा जा सकता है, बंदूक की गोली किसी प्रकार की चीज़ अंदर आ ही नहीं सकता है। आप उसमें किसी प्रकार की और जैविक हथियार का इस्तेमाल किया जाता है तो भी अंदर से सील बंद हो जाता है। अंदर में अपने आप ऑक्सीजन का और अन्य अन्य उपकरण सुविधा है। व्यक्ति वहीं से न्यूक्लियर बम को ऑपरेट करने के लिए निर्देश दे सकता है अपने देश के लिए। कई सारे सुविधा है। कोई यदि उन गाड़ी का पीछा करता है, इतना तरल पदार्थ वहाँ गिरा देगा, पीछा करने वाला गाड़ी ही पलट जाएगा। और वो कोई यदि गाड़ी को छूता भी है, एक सौ वन ट्वेंटी वोल्ट का करंट भी झटका दे सकता है। ऐसे करके कई खूबी उसमें है। ये सेफ्टी के लिए रखा गया है और उसमें इंतजाम किया गया है। लेकिन हर एक इंसान, ना केवल प्रेसिडेंट को सुरक्षा की आवश्यकता, हर एक आपको, मुझे, सबको सुरक्षा की आवश्यकता है। हमारे पास वो गाड़ी नहीं, लेकिन यीशु आपके मेरे साथ पवित्र आत्मा के द्वारा रहेगा। हम सुरक्षित हैं यात्रा में, चाहे घर में चाहे बाहर में, हमारा जीवन सुरक्षित है। इसलिए अपने आप को ईश्वर के साथ में रहना चाहते हैं तो उनके लिए जगह को जो पवित्र आत्मा का मन साफ सुथरा रखें, उसे निमंत्रण दे। आज ही प्रार्थना करें, प्रभु मेरे हृदय में आज ही आइए, आप मेरे साथ रहिए। प्रभु तो चाहता है यूहन्ना चौदह अठारह में कहता है, मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूंगा। मत्ती अट्ठाईस उसका बीस में कहता है, जगत के अंत लोग सदैव तुम्हारे संग रहूंगा। इन्होंने प्रतिज्ञा किया है। यशायाह पैंतालीस और दूसरा तीसरा पाद में कहता है, मैं तेरे आगे आगे चलूंगा, कहता है, ऊंची ऊंची भूमि को चौरास करूंगा। ऐसे प्रतिज्ञाओं को किया हुआ है। इसलिए आइए, नया साल में हम हैं, नया साल का पहला रविवार में आ चुके हैं, जनवरी महीना। ये जनवरी महीना एक देवता, रोमन देवता जेनस के नाम से दिया गया है। इस देवता का खूबी ये था, उसका आगे तरफ भी चेहरा था, उसका पीछे तरफ भी चेहरा था, आंख दोनों तरफ था। आगे तरफ से आगे देख सकता था, पीछे का आंख से पीछे देख सकता था। तो जनवरी महीना रखने का पीछे यह है, पीछे का आंख से पिछले साल को देखे कि पिछले साल में हमने कौन कौन सा गलतियां किया, उन गलतियों को इस आगे साल में जो हम आगे बढ़ रहे हैं इस साल में दोबारा गलती ना करें और बेहतर कर सकें, इन चीज़ों को दर्शाता है। इसलिए आइए प्रभु के साथ इस साल के यात्रा में आगे बढ़ें। ये साल यीशु हमारे साथ होगा, सुरक्षित साल होगा, सफलमय साल होगा, आशीषमय साल होगा। परमेश्वर हमारी सहायता अगुवाई करे। आमीन। हम प्रार्थना सेनाओं के जीत पिता, आज के वचन का हमसे बातें किया होने दे। हर एक सुनने वाले छोटे बड़े सबों को अपने स्वर्गीय आशीष से भर दे। जितने बीमार हैं उन सबों के बीमारियों को यीशु के सामर्थ्य लहू से दूर कर दे। जिनके विश्वास कम, जिनके विश्वास को दृढ़ और मजबूत कर। प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। यदि अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी घड़ी नीचे जो रेड बटन है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए। जो बेल आइकन उसके रहा उसे प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।